फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में आप सभी के लिए पिछले छः महीने के Current Affairs के क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ। ये Set 1 वीडियो रहेगा। इसमें मैं आप सभी के लिए January 2023 से june 2023 तक के 50 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। टोटल मिला के फ्रेंड्स 25 सेट आएंगे और 100% रिजल्ट के लिए आप सभी सेट ज़रूर देखना एग्जाम से पहले। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2023 में टाटा आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर होगा option D, Chennai Super Kings. Chennai Super Kings की टीम ने फ्रेंड्स वर्ष 2023 में टाटा आईपीएल का खिताब जीत लिया है, ये आपको याद रखना है। और आपको बताना चाहता हूँ उपविजेता टीम जो रही है गुजरात टाइटंस रही है और टाटा आईपीएल 2023 जो है इसका आयोजन हुआ है भारत में, संस्करण 16वां खेला गया है। और अगर हम बात करें ऑरेंज कैप की, ऑरेंज कैप मिला है शुभमन गिल को। ऑरेंज कैप दिया जाता है फ्रेंड्स पूरे टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी को, तो ये मिला है शुभमन गिल को। वहीं अगर हम बात करें पर्पल कैप की, पर्पल कैप दिया जाता है सर्वाधिक विकेट लेने वाले को, लेने वाले खिलाड़ी को, और ये मिला है मोहम्मद शमी को, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। 2023 में भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, दामोदर मोजो। दामोदर मोजो को फ्रेंड सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। यह है फोटो दामोदर मोजो की। डिटेल में समझते हैं। गोवा के लघु कथा लेखक, उपन्यासकार, आलोचक और कोंकणी में पटकथा लेखक दामोदर मोजो को भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं। डिटेल में समझते हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे सीवीसी की हुई है, इंग्लिश में बोलते हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। स्थापना कब हुई थी? 11 फरवरी 1964 को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार 2023, जिसे कि हम आईफा पुरस्कार भी बोलते हैं, आईफा 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर क्या होगा? Option C, Hrithik Roshan. Hrithik Roshan ने आईफा 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है। डिटेल में समझते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ ऋतिक रोशन को किस फिल्म के लिए मिला है? विक्रम वेधा के लिए। हम अन्य पुरस्कार विजेताओं के नाम देख लेते हैं। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है आलिया भट्ट ने, किस मूवी के लिए? गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए। वहीं अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है दृश्यम 2 ने। सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका का पुरस्कार जीता है श्रेया घोषाल ने। सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक का खिताब जीता है अरिजीत सिंह ने। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक खिताब जीता है आर माधवन ने। ठीक है, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन सा बना है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी फिनलैंड। फिनलैंड जो है ये नाटो का इकतीसवां सदस्य देश बना है। बात यहाँ पे नाटो की हुई है। नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को स्थापना हुई थी। मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। महासचिव हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। अगला क्वेश्चन, प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर होगा option D Rajesh Malhotra PIB के नए प्रधान महानिदेशक यानी कि प्रेस सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक बने हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे पीआईबी की हुई है। Press information bureau full form English में होता है। 1919 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और भारत के सूचना एवं प्रसारण मंत्री हैं अनुराग ठाकुर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के नए औषधि महानियंत्रक यानी कि डीसीजीआई कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन बी राजीव सिंह रघुवंशी भारत के नए औषधि महानियंत्रक बने हैं। डीसीजीआई का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है drugs controller general of India. DCGI केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन का प्रमुख है जो भारत में दवा आपूर्ति की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए उत्तरदायी निकाय है। 14 अगस्त 2019 को स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 में कौन सा देश लगातार पांचवें वर्ष शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी फिनलैंड देश जो है ये विश्व विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 में पहले स्थान पर रहा है। फ्रेंड देखो, कोई भी जो सूचकांक वाला क्वेश्चन होता है ना, उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि पहला स्थान किस देश का है और भारत की रैंकिंग क्या है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, मैंने आपको ये तो बता दिया कि सबसे खुशहाल देश बना है लगातार पांचवी बार कौन सा देश? फिनलैंड देश। डिटेल में समझते हैं। विश्व खुशहाली सूचकांक में जीडीपी लेवल, जीवन प्रत्याशा, जीवन विकल्प चुनने की आज़ादी, उदारता और भ्रष्टाचार की धारणा जैसे कारकों पर रैंक दी जाती है। भारत का स्थान इसमें 126वां है। सबसे आखिरी स्थान मिला है अफगानिस्तान को और जारीकर्ता कौन है इसके? सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क यानी कि S D S N. Next question कर लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी के नए उप प्रमुख और एसोसिएट प्रशासक कौन बने हैं? सही आंसर क्या होगा? Option D Zhu Haoliang. Zhu Haoliang जो कि चीन देश के हैं, ये संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के नए उप प्रमुख और एसोसिएट प्रशासक बने हैं। फ्रेंड्स ये है इनकी फ़ोटो। बात यहाँ पे यूएनडीपी की हुई है, United Nations Development Programme full form होता है। 1964 में स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर? न्यूयॉर्क में। अध्यक्ष हैं अचीम स्टेनर। और फ्रेंड्स मैं आपको ना फिफ्टींथ क्वेश्चन के बाद ये बता दूंगा कि जो हमारी पेड पीडीएफ है, मतलब Ravi Sir की जो पेड पीडीएफ है last six month current affair 2023 की, वो आप कैसे बाय कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन कहाँ से यात्रा शुरू करेगी? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, हरियाणा के जींद से। हरियाणा के जींद से फ्रेंड्स भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन जो है ये अपनी यात्रा शुरू करेगी, ये आपको याद रखना है। भारत में पहली हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली ट्रेन जींद सोनीपत मार्ग पर संचालित होने वाली है। हाइड्रोजन ट्रेन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बिजली में परिवर्तित करने के लिए ईंधन कोशिकाओं का उपयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने वैकल्पिक उर्वरकों को बढ़ावा देने और रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग को कम करने के लिए 2023 में किस योजना को मंजूरी दी है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, पीएम प्रणाम योजना। ये आपको याद रखना है। और पीएम प्रणाम में हम इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं। प्रणाम का फुल फॉर्म है promotion of alternate nutrients for agriculture management योजना, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य है किसानों को केमिकल फर्टिलाइज़र पर दी जाने वाली सब्सिडी के बोझ को कम करना। Next question, Hindustan Unilever limited यानी कि एच यू एल के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन बने हैं? पूछा गया एम डी एंड सीईओ कौन बने हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के। तो आंसर क्या होगा? Option C, Rohit Jawa Hindustan Unilever limited यानी कि एच यू एल के नए एम डी एंड सी ओ बने हैं। और स्थापना कब हुई थी? 17 अक्टूबर 1933 को, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन, प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर होगा option A, Maharashtra iron man ने प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 का खिताब जीत लिया है। महाराष्ट्र आयरन मैन ने गोल्डन ईगल्स उत्तर प्रदेश को हराकर प्रीमियर हैंडबॉल लीग का खिताब जीता है। आयोजन स्थल कहाँ पे था? जयपुर, राजस्थान में। संस्करण पहला आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी पुरुष वनडे विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, हमारा प्यारा भारत जो है ये आईसीसी पुरुष वनडे विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा। संस्करण होगा तेरहवां। और वहीं आपको बताना चाहता हूँ जो चौदहवां संस्करण होगा इसके अगले वाला चार साल के बाद वो दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया में आयोजित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आंसर होगा ऑप्शन ए, इंडोनेशिया देश जो है ये फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा। 19वां संस्करण होगा। और आपको बताना चाहता हूँ इससे पहले वाला जो हुआ था 2019 में ब्राज़ील में हुआ था, ठीक है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि हमारी जो पेड पीडीएफ है उसकी वेबसाइट ला चुकी है जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. Google पे जाके फ्रेंड्स आपको सर्च करना है। यहाँ फ्रेंड्स आप हमारे, आपको हमारी करंट अफेयर की जो वार्षिकी 2022 है वो मिल जाएगी। लास्ट सिक्स मंथ की जो 2023 की जो पेड पीडीएफ है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। मतलब फ्रेंड्स बेस्ट क्वेश्चन रखे हैं आपके एग्जाम के लिए हमने, ठीक है। कम टाइम में आप किसी भी एग्जाम को क्लियर कर सकते हो हमारी पेड पीडीएफ से। और इसी के साथ फ्रेंड्स आपको हमारी जीके की, Polity की, History की, Geography की, हर Subject की पेड पीडीएफ मिल जाती है यहाँ पे फ्रेंड्स। आपके Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी पीडीएफ में। और इसी के साथ फ्रेंड्स आप ना हमारी एप्लीकेशन भी जरूर डाउनलोड कर लीजिए। हमारी एप्लीकेशन है Ravi Study IQ GK, Play Store से आप डाउनलोड करिए। यहाँ पे आपको हर वीडियो का नोट्स मिल जाता है और साथ में ही आप टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है, एप्लीकेशन पे। तो Ravi Study IQ GK पे आप जरूर जाइए, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीस के फिर से प्रधानमंत्री कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, क्यारिकोस मित्सोटाकिस। क्यारिकोस मित्सोटाकिस जो हैं ये ग्रीस के फिर से प्रधानमंत्री बन गए हैं। ग्रीस यूरोप महाद्वीप में है, राजधानी एथेन है, एथेंस है और करेंसी क्या है? यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, पशु चिकित्सा औषधि और टीकाकरण प्रणाली के लिए केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, नंदी पोर्टल को लॉन्च किया है। नंदी पोर्टल को भारत के पशु स्वास्थ्य क्षेत्र में नियामक अनुमोदन प्रक्रिया को डिजिटल बनाने और सुव्यवस्थित करने के लिए विकसित किया गया है। अगला question, Times Asia University ranking 2023 में कौन सा विश्वविद्यालय भारत में शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, आईआईएससी बेंगलुरु जो है ये टाइम्स एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत में शीर्ष स्थान पर रहा है, ठीक है, भारत में बात हो रही है। वहीं अगर हम बात करें एशिया में पहला स्थान मिला है शिगुआ विश्वविद्यालय, कहाँ पर है ये? चीन देश में। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में टॉप 50 में भारत का एक यूनिवर्सिटी आया है, टॉप 100 में चार यूनिवर्सिटी और शीर्ष 200 में 18 यूनिवर्सिटी को स्थान मिला है। जारी करता है टाइम्स हायर एजुकेशन लंदन। अब फ्रेंड्स हम ना भारतीय यूनिवर्सिटी का नाम और उनकी रैंकिंग देख लेते हैं। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस यानी कि आईआईएससी बेंगलुरु को अड़तालीसवां स्थान मिला है, एशिया की बात हो रही है, भारत में इसका स्थान पहला हुआ। JSS academy of higher education and research को अड़सठवां, Shoolini university of biotechnology and management science को 77वां स्थान मिला है। अगला question, QS world university ranking 2024 में कौन सा विश्वविद्यालय लगातार बारहवें साल शीर्ष स्थान पर रहा है? आंसर क्या होगा? Option D, Massachusetts Institute of Technology America. अब हम इंडियन यूनिवर्सिटी की रैंकिंग देख लेते हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी को मिला है, आईआईटी जो बॉम्बे है, ठीक है, इसको 149 रैंक मिला है, ठीक है, मतलब टॉप 150 में इसने अपनी जगह बनाई है। वहीं अगर हम बात करें आईआईटी दिल्ली को 197 रैंक मिला है और आईआईएससी बेंगलुरु को 225 रैंक मिला है, ठीक है, जारी करता है क्यूएस इंग्लैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, इंडोनेशिया जो है फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा। 19वां संस्करण होगा और आपको बताना चाहता हूँ जो इससे पहले वाला था 18वां संस्करण 2019 वाला, वो ब्राज़ील में हुआ था।
Next question, the Yoga Sutra for children नामक पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी रूपा पाई ने। रूपा पाई ने the Yoga Sutra for children नामक पुस्तक को लिखा है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। ठीक है फ्रेंड्स, और आपको बताना चाहता हूँ कुल मिला के 25 सेट लेकर आऊँगा आपके लिए मैं। सारे सेट ज़रूर देखना, 50 क्वेश्चंस करवाऊंगा, छोटी छोटी वीडियोस आप सभी के लिए मैं लेकर आ रहा हूँ। ठीक है, तो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखना, लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट भी आप ज़रूर लगाना। ठीक है, और साथ में फ्रेंड्स पूरे पूरे छः महीने की जो Current Affairs की पीडीएफ है वो आप ज़रूर बाय कर लेना हमारी वेबसाइट www.ravibooks.pdf.com से। नेक्स्ट क्वेश्चन, जूनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? आंसर होगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश की टीम ने जूनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है। वो विजेता रही है चंडीगढ़, आयोजन स्थल है इसका राउरकेला, ओडिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, केरल राज्य जो है नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों की श्रेणी में पहले स्थान पर रहा है। छोटे राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान मिला है त्रिपुरा को और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में शीर्ष स्थान मिला है लक्षद्वीप को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। भारत का प्रतिनिधित्व किया है मनसुख मंडाविया, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं। थीम है इसकी W H O at seventy five saving lives driving health for all. अगला क्वेश्चन, किस देश ने 2000 किलोमीटर तक की मारक क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल खैबर का सफल परीक्षण किया है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, ईरान देश ने। और आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, ये फोर्थ जनरेशन की मिसाइल है जो 2000 किलोमीटर दूर के लक्ष्य को भेदने में सक्षम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मई 2023 में नए संसद भवन के उद्घाटन पर कितने रुपए का सिक्का जारी किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, पचहत्तर रुपये का। फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ कि जो हमारे देश का नया संसद भवन है ना, उसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ कि जो नया संसद भवन है ना, उसमें जो टोटल लोकसभा की सीटें हैं वो आठ सौ अट्ठासी हैं, राज्यसभा की सीट तीन सौ चौरासी हैं और लोकसभा की जो थीम है ना वो मोर थीम पर बेस्ड है। राज्यसभा की थीम कमल है और वास्तुकार कौन है नए संसद भवन का? बिमल पटेल। और आपको बताना चाहता हूँ मई 2023 में जो नई संसद भवन का उद्घाटन हुआ है उस दिन पचहत्तर रुपये का सिक्का जारी किया गया है। ये है, आप फोटो से समझ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुर्की के फिर से राष्ट्रपति कौन बने हैं? सही आंसर क्या होगा? Option B, Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan जो है फ्रेंड्स, ये तुर्की के फिर से राष्ट्रपति बने हैं। तुर्की जो है एशिया और यूरोप महाद्वीप में स्थित है, राजधानी अंकारा है और तुर्की करेंसी है टर्किश लीरा।
अगला क्वेश्चन 2023 में badminton tournament Malaysia Masters super 500 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा option B H S Prannoy. H S Prannoy जो कि भारतीय खिलाड़ी हैं, इन्होंने मलेशिया मास्टर्स सुपर 500 में पुरुष एकल का खिताब जीता है। वहीं अगर हम बात करें महिला एकल का खिताब जीता है जापान की अकाने यामागुची ने। और वहीं अगर हम बात करें पुरुष युगल का खिताब जीता है कांग मिन ह्यूक और सियो सेउंग जय जो कि दक्षिण कोरिया के खिलाड़ी हैं। वहीं अगर हम बात करें महिला युगल का खिताब किसने जीता है, बैक हा ना और ली सो ही जो कि दक्षिण कोरिया की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में पहला खनन स्टार्टअप शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी मुंबई महाराष्ट्र में। भारत के स्टार्टअप इकोसिस्टम की विशाल क्षमताओं का लाभ उठाने के प्रयास में खान मंत्रालय ने आईआईटी बॉम्बे के सहयोग से मुंबई में अपना पहला माइनिंग स्टार्टअप समिट आयोजित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमुख स्मार्ट स्मार्टफोन ब्रांड रियलमी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन डी शाहरुख खान रियलमी के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के पशुपालन और मत्स्य पालन विभाग ने स्कॉच सिल्वर अवार्ड 2023 जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी चंडीगढ़। डिटेल में समझते हैं, चंडीगढ़ के पशुपालन और मत्स्य पालन विभाग को यह अवार्ड विभाग द्वारा मवेशियों के इलाज के कंप्यूटरीकृत मेडिकल रिकॉर्ड में ई गवर्नेंस के लिए दिया गया है। अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे लंबा गीत कौन सा बन गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए श्री रामचरित मानस जो है ये विश्व का सबसे लंबा गीत बन गया है। डिटेल में समझते हैं, श्री रामचरित मानस विश्व का सबसे लंबा गीत बन गया है। वाराणसी के डॉक्टर जगदीश पिल्लई ने 138 घंटे 41 मिनट और 20 सेकंड के इस श्री रामचरित मानस गीत को अपनी आवाज़ दी है। फ्रेंड्स, ये नाम भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, पूछा जाएगा कि आवाज़ किसने दी है, तो डॉक्टर जगदीश पिल्लई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए संजय जसजीत सिंह। बात फ्रेंड्स यहाँ पे भारतीय नौसेना की हुई है, मुख्यालय नई दिल्ली में है। नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया गया है और नौसेना प्रमुख आर हरि कुमार हैं। अगला क्वेश्चन, द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास स्लाइनेक्स 2023 भारत और किस देश की नौसेना के बीच आयोजित हुआ है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी भारत और श्रीलंका के बीच आयोजित हुआ है। स्लाइनेक्स का फुल फॉर्म है, एसएल का मतलब है श्रीलंका, आई का मतलब इंडिया, ईएक्स का मतलब एक्सरसाइज। आयोजन स्थल कोलंबो श्रीलंका, संस्करण 10वां आयोजित हुआ है। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस 2023 कब मनाया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी 4 अप्रैल को मनाया गया है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य बारूदी सुरंगों के बारे में जागरूकता बढ़ाना, खदान कार्रवाई कार्य के लिए सहायता प्रदान सहायता प्राप्त करना और उन्हें हटाने की दिशा में आगे बढ़ना है। थीम क्या है? Mine action can't wait.
Next question, tennis tournament Miami Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी डैनियल मेदवेदेव, रूस के खिलाड़ी हैं ये। इन्होंने टेनिस टूर्नामेंट मियामी ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। एग्जाम के लिए आप डबल स्टार मार्क करिए। वहीं अगर हम बात करें महिला एकल का खिताब किसने जीता है? चेक गणराज्य की पेट्रा किवतोवा ने। और वहीं अगर हम बात करें पुरुष युगल का खिताब जीता है मैक्सिको के सैंटियागो गोंजालेस और फ्रांस के एडवर्ड रॉजर वासेलिन ने। महिला युगल का खिताब जीता है कोको गॉफ और जेसिका पेगुला जो कि अमेरिका की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने विदेश व्यापार नीति 2023 में किस वर्ष तक निर्यात को 2000 अरब डॉलर तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा है? सही आंसर है ऑप्शन ए 2030 तक। Next question, why can't elephants be red नामक पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी वानी त्रिपाठी टीकू ने why can't elephants be red नामक पुस्तक को लिखा है। अगला क्वेश्चन, किस देश ने वार्षिक बैस्टिल डे परेड 2023 में अतिथि के रूप में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी फ्रांस देश ने। और आपको बताना चाहता हूँ इससे पहले पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को 2019 में बैस्टिल डे परेड में अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार न्याय वितरण के मामले में कौन सा राज्य भारत में शीर्ष स्थान पर रहा है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी कर्नाटक राज्य। डिटेल में समझते हैं, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट का उद्देश्य भारत में न्याय वितरण की स्थिति का विस्तृत मूल्यांकन करना और उन क्षेत्रों की पहचान करना है जहां सुधार की आवश्यकता है। पुलिस रैंकिंग में शीर्ष स्थान मिला है तेलंगाना को, छोटे राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान मिला है सिक्किम को, आखिरी स्थान उत्तर प्रदेश को। और रिपोर्ट की जारी करता है टाटा ट्रस्ट। किस राज्य के रामनगर भंता जो कि बैंगन की किस्म है को जीआई टैग प्रदान किया गया है? आंसर क्या होगा? Option D Uttar Pradesh. Next question, ICC men's T twenty international cricket में अंपायर बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी किम कॉटन जो कि न्यूजीलैंड की हैं। न्यूजीलैंड की किम कॉटन श्रीलंका के खिलाफ न्यूजीलैंड के दूसरे मैच के दौरान पूर्ण सदस्य पुरुषों की टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में पहली महिला ऑनफील्ड अंपायर बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नासा की पहली महिला विज्ञान प्रमुख कौन बनी है? सही आंसर क्या होगा? Option C Nicola Fox. बात यहाँ पे नासा की हुई है। National Aeronautics and Space Administration full form होता है। 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को स्थापना हुई थी। मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में है। अध्यक्ष हैं बिल नेल्सन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रायसीना डायलॉग 2023 के आठवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, नई दिल्ली में। वैश्विक हालात और चुनौतियों पर एक सार्थक चर्चा के उद्देश्य से रायसीना डायलॉग की शुरुआत की गई है। मुख्य अतिथि हैं जियोर्जिया मेलोनी, जो कि इटली के प्रधानमंत्री हैं। थीम है provocation, uncertainty, turbulence, lighthouse in the tempest. Next question, Shinyo मैत्री अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच आयोजित हुआ है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत और जापान की वायुसेना के बीच। शामिल सेना है इसमें भारतीय वायुसेना और जापान की एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स। आयोजन स्थल है कोमात्सु, जापान। नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? सही आंसर क्या होगा? Option B, Bola Tinubu. Bola Tinubu Nigeria के नए राष्ट्रपति बने हैं। बात नाइजीरिया की हुई है, पश्चिम अफ्रीका का एक प्रमुख देश है। राजधानी है अबूजा, मुद्रा है नाइजीरियाई नायरा। अगला क्वेश्चन, बाजरा महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? आंसर होगा ऑप्शन ए, भोजपुर, बिहार में। और आपको बताना चाहता हूँ, भारत पहल के तहत संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया है। अगला क्वेश्चन, वियतनाम के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? सही आंसर होगा option A, Van Thuong Vietnam के नए राष्ट्रपति बने हैं। वियतनाम जो है एशिया महाद्वीप में है, राजधानी हनोई है, करेंसी वियतनामी दोंग और प्रधानमंत्री हैं Pham Minh Chinh. Next question, निम्न और मध्यम वर्ग की गरीब महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश। इस योजना के माध्यम से मध्य प्रदेश के गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों की बहनों को एक हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन, लगातार चौथे साल कौन सा स्टॉक एक्सचेंज दुनिया का सबसे बड़ा डेरिवेटिव एक्सचेंज बना है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, भारत का नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। बात यहाँ पे एनएसई की हुई है, उन्नीस सौ बानवे में स्थापना हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है, अध्यक्ष हैं Girish Chandra Chaturvedi, MD and CEO हैं आशीष कुमार चौहान। आखिरी क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2023 कब मनाया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी, 2 फरवरी को। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं, इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग का सामना करने में आर्द्रभूमि जैसे दलदल तथा मैनग्रोव के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है। थीम क्या है? It's time for wetland restoration. Friends, fifty one question मैंने आपको करवाए, ठीक है। अब दो क्वेश्चन का टेस्ट है, दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। उससे पहले फ्रेंड्स आपको बता दूं कि आप हमारी एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर से Ravi study I Q G के नाम से है, आप हर टॉपिक का टेस्ट लगा सकते हो वहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। और साथ में ही हमारी जो पेड पीडीएफ है वो भी आप ज़रूर बाय कर लेना, लास्ट सिक्स मंथ की हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है, ठीक है फ्रेंड्स। वो आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा W W W dot Ravi books P D F dot com.
Ravi books P D F dot com, Google पे जाके आपको सर्च करना है। तो चलिए टेस्ट लगा लीजिए। पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में टाटा आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीता है? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। और फ्रेंड्स, ये जो 25 सेट आएंगे आपके लिए लास्ट सिक्स मंथ की, इसकी मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा आप सभी के लिए, तो वहाँ प्लेलिस्ट से आप पूरी वीडियो देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो 25 सेट ज़रूर देखना। एग्जाम में आपको 90% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली देखने को मिल जाएंगे इस प्लेलिस्ट से। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.